हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मधु और आज मैं बनाने जा रही हूं आलू परवल की करी। इसको उड़ीसा में Potala rasa बोलते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए कुकिंग स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने लिया है हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक छोटी चम्मच, धनिया पाउडर एक छोटी चम्मच, जीरा पाउडर आधी छोटी चम्मच, गरम मसाला पाउडर एक छोटी चम्मच, दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं मैंने, इसको लंबे पतले स्लाइसेस में काट लिया है। अदरक मैंने एक इंच का लिया है, इसको छोटे टुकड़ों में काटा है। पाँच से छः लहसुन लिए हैं, एक तेज़पत्ता लिया है। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने अच्छी तरह से चॉप कर लिया है। धनिया पत्ता मैंने आधा कप लिया है और नमक स्वाद अनुसार लिया है। कुकिंग के लिए सरसों का तेल यूज़ करा है। आलू मैंने ढाई सौ ग्राम लिए हैं, इसको बड़े बड़े साइजेस में काट लिया है। परवल मैंने ढाई सौ ग्राम लिया है। पहले हम एक ब्लेंडिंग जार में प्याज, लहसुन, अदरक डालकर इसका एक पेस्ट बनाएंगे। पेस्ट बनाने के लिए हम इसमें दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे, इससे अच्छा स्मूथ पेस्ट बनता है। चलिए इसको ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए पेस्ट बनकर रेडी है। इसको जार में से निकाल लें और उसी जार में टमाटर डालकर पीस लें। ये देखिए टमाटर प्यूरी भी बनकर रेडी हो गई है। इसको साइड में रख लेते हैं। पहले परवल को अच्छी तरह से एक बार धो लें, फिर इसके दोनों हिस्से को, दोनों साइड को इस तरह से चाकू से काट कर इसके ऊपर की स्किन को इसी तरह से पील करें। कई बार लोग इसके ग्रीन छिलके को पूरी तरह से निकाल कर अंदर के वाइट हिस्से को ही यूज़ करते हैं, जिससे परवल का पूरा टेस्ट नहीं आ पाता है। इसलिए अब इसको इसी तरह से पील करें, इससे ज़्यादा इसको पील ना करें। पील करने के बाद अब परवल को एक बार अच्छी तरह से धो लें, फिर इसको इस तरह से टेढ़ी आकार में काट लें। ये हमने काट लिया है। अभी हम परवल में नमक और हल्दी का एक कोटिंग लगाएंगे। इसके लिए मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ इसमें, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। अभी अच्छे से हाथों से इसको कोट कर लेंगे।
ये देखिए, अच्छी तरह से नमक हल्दी का कोटिंग हो चुका है। अभी हम सब्जियों को सेलो फ्राई करेंगे। इसके लिए हम एक कढ़ाई में सरसों का तेल गरम करेंगे। जब तेल गरम हो जाए उसमें आलू डालकर एक मिनट तक इसको सेलो फ्राई करेंगे। ये देखिए, आलू का ऊपरी हिस्सा अभी सुनहरी दिखने लगी है। इसको हम निकाल लेते हैं। उसी कढ़ाई में हम परवल डालकर दो से तीन मिनट तक परवल को भी फ्राई करेंगे। परवल को हमें क्रिस्पी होने तक अच्छी तरह से फ्राई करनी है। इसको इस तरह से पलटा कर फ्राई करें तो ये चारों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई हो सकेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से परवल फ्राई हो चुकी है। चलिए इसको एक प्लेट में निकाल देते हैं। परवल को साइड में रख लें। अभी कढ़ाई में बचे हुए जो तेल है उसी में हम करी बनाएंगे, इसलिए तेल में हम एक तेज़पत्ता डालेंगे और उसमें पिसे हुए प्याज लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। एक बार अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें हम हल्दी पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे मसाले के हिसाब से। इस मसाले को हमें ड्राई होने तक एक से दो मिनट तक इसको भुनना है। दो मिनट बाद इसमें हम टमाटर प्यूरी डालेंगे, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसको भी हमें एक से दो मिनट तक भुनना है। दो मिनट बाद इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और मसाले को एक मिनट तक अच्छी तरह से भुनेंगे। इसको कंटिन्यूसली चलाते रहें, नहीं तो मसाला नीचे से चिपक सकता है। मसाले अभी अच्छी तरह से भुन चुके हैं। अभी इसमें हम फ्राई किया हुआ आलू और परवल डालेंगे।
अच्छी तरह से मिलाएंगे। इसको हमें एक से दो मिनट तक इसी तरह से पकाने हैं ताकि मसाला जो है वो आलू और परवल के अंदर अच्छी तरह से जाए। तो मैं इसको ढक करके कुछ सेकंड्स के लिए पका रही हूँ। आप चाहे तो इसको खोल कर भी पका सकते हैं। बीच-बीच में हम इसको पलटाते रहेंगे क्योंकि मसाला बहुत ज़्यादा ड्राई है तो नीचे से चिपक सकता है। दो मिनट बाद हम इसमें पानी डालेंगे। मैं करीब एक गिलास पानी डाल रही हूँ। अगर आप ज़्यादा ग्रेवी चाहते हैं तो इससे ज़्यादा पानी यूज़ कर सकते हैं। अभी हम ग्रेवी के हिसाब से नमक डाल देंगे। नमक को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसको ढक करके पाँच मिनट तक पकाएंगे। पाँच मिनट बाद इसको खोलकर एक बार चेक करेंगे। आलू और परवल अच्छी तरह से पक चुके हैं। अभी हम इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे, मिक्स करेंगे। कटे हुए धनिया पत्ता डालेंगे। इसको भी हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे क्योंकि हमारी करी बनकर रेडी हो गई है। हम इसको सर्व कर सकते हैं।